हेलो साथियों, नमस्कार। मैं Amit Kumar, welcome to LearnoHub, जहां आप सब पढ़ते हैं Maths, एसएसटी, Science एकदम फ्री एट LearnoHub.com। Formula फटाफट सीरीज में आज हम खत्म करने वाले हैं ट्रायंगल्स को, और साथ ही अगर आपने इसका वन शॉट वीडियो और NCERT सॉल्यूशंस नहीं देखे हैं तो जाके देख सकते हैं। अब देखिए भाई, कुछ बेसिक टर्म्स के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले यहां पर आती हैं सिमिलर फिगर्स। क्या होती हैं देखो, two similar figures have the same shape. Shape कैसी रहेगी? सेम रहेगी दोनों की, but not necessarily the same size. Size में वो डिफर हो सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है all congruent figures are similar. जितने भी कॉन्ग्रेंट फिगर्स होती हैं वो क्या होती हैं? सिमिलर होती हैं, but similar figures need not to be congruent, ठीक है। कॉन्ग्रेंट फिगर्स में क्या होता है? शेप और साइज दोनों ही कैसे होते हैं? बराबर होते हैं, करेक्ट है। चलो अब नोट में यहां पर देखो क्या लिखा हुआ है। टू पॉलीगन्स, दो पॉलीगन्स हैं हमारे पास में। पॉलीगन्स कहां से स्टार्ट होते हैं? ट्रायंगल से स्टार्ट होते हैं ना। चलो देखिए भाई, two polygons of the same number of sides. Sides कैसी हैं? सेम नंबर है, तो वो सिमिलर हो सकती हैं। कब होंगी सिमिलर? यहां पर दो कंडीशन अपने को दे रखी हैं। देयर कोरेस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल, उनके जो कोरेस्पॉन्डिंग एंगल्स रहेंगे ना वो कैसे होने चाहिए? इक्वल होने चाहिए। इनके ये कोरेस्पॉन्डिंग एंगल, ये एंगल वन इसके बराबर, ये वाला इसके बराबर और ये वाला इसके बराबर, ठीक है। तब हम इन दोनों को क्या बुलाएंगे कि भाई ये कैसी हैं? सिमिलर फिगर्स हैं। दूसरी कंडीशन वो क्या कहता है? Their corresponding sides are in the same ratio. उनका रेशो, उनकी कोरेस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशो कैसा होना चाहिए? सेम होना चाहिए। जैसे कि ए बी, ये वाली साइड इससे कंपेयर की जाएगी, इसका रेशो लिखो। ये वाली जो साइड है ए सी, वो किसके कोरेस्पॉन्डिंग है? इसके। इस वाली साइड के कोरेस्पॉन्डिंग क्या है? ये वाला बी सी अपॉन में क्यू आर। तो इन तीनों का ही रेशो जो है ना वो सेम आना चाहिए। अगर ये वन बाई टू आता है तो ये भी वन बाई टू, ये भी वन बाई टू। अगर ऐसा है तो हम बोल सकते हैं कि भाई ये क्या है? सिमिलर फिगर्स हैं, करेक्ट है। चलो अच्छा, कोरेस्पॉन्डिंग से मतलब ये होता है कि भाई अगर हम इस ट्रायंगल को उठा के इसके ऊपर रख दें तो ये साइड तो इसके ऊपर आएगी, ये वाली साइड इसके ऊपर आएगी, ये वाली साइड इसके। सेम ऐसा ही एंगल वाले केस में भी इसके ऊपर उठा के रखेंगे तो ये एंगल इसके ऊपर आ जाएगा, ये इसके ऊपर और ये इसके ऊपर।
ठीक है, जिनको नहीं पता था देख सकते हैं वो, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट देखते हैं भाई। अब भाई कुछ Theorems की बारी है, उनको भी देख लेते हैं, ठीक है। देखो फर्स्ट जो Theorem है वो क्या कहती है, if a line is drawn, एक लाइन खींची जाए parallel to the, parallel to one side of a triangle, ठीक है। अब मान लेते हैं भाई ये एक हमारा क्या दे रखा था, ट्रायंगल दे रखा था, ठीक है, पी क्यू आर। यहां से बी सी को जो ना, बी सी को हमने पैरेलल खिंचवा दिया किसके, क्यू आर के, ठीक है। चलो जी, टू इंटरसेक्ट, ये जो पैरेलल लाइन खींची जाएगी ना वो इंटरसेक्ट करेगी अदर टू साइड्स। भाई जिसके पैरेलल खिंचवाया, अब इसके अलावा ट्रायंगल की कौन सी कौन सी साइड बचेंगी, एक तो ये वाली और एक ये वाली बची कि नहीं। अब ये लाइन उसको बाइसेक्ट करवाएगी इन बाकी बची दो साइड को, इन डिस्टिंक्ट पॉइंट, अलग अलग पॉइंट पर, ठीक है भाई। पॉइंट का नाम दे दिया बी और सी, अलग अलग पॉइंट है। The other two sides are divided in the same ratio. तब उस केस में क्या होगा, तब उस केस में ये होगा कि ये जो अदर टू जो साइड्स है ना, इनका रेशियो कैसा होगा, बराबर होगा। पी बी अपॉन में B Q is equal to P C upon में सी आर। और यही क्या है हमारी बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी Theorem या थेल्स Theorem बोल सकते हैं इसको, है कि नहीं। चलो, और यहां पर नेक्स्ट पॉइंट इसमें दे रखा है areas of triangles on the same base, ठीक है, सेम बेस पर अगर दो ट्रायंगल बन रखे हैं and between the same parallels are equal, उनका एरिया कैसा होता है, इक्वल होता है। अब यहां से अगर हम देखें इधर, इसी में अगर मैं आपको बना के दिखाऊं, देखिए इसमें अपन एक चीज ये कर सकते हैं, देखो क्या यहां आपको दो जो ट्रायंगल है बने हुए दिखाई दे रहे हैं क्या? ट्रायंगल एक तो इधर है Q B C, Q B C इसका एरिया, और दूसरा ट्रायंगल क्या है बी सी आर। एक तो भाई ये वाला ट्रायंगल और दूसरा ये वाला ट्रायंगल। ये दोनों ट्रायंगल ऐसे हैं जिनका बेस तो सेम है, यानी कि एक साइड दोनों की कॉमन है, और कहां है, दो पैरेलल लाइंस के बीच में लाई कर रहे हैं। इसका मतलब हम इन दोनों का जो एरिया है ना उसको बराबर लिखवा सकते हैं, ठीक है। चलो ये चीज भी आपको यहां याद जो है रखनी है। अब उसके बाद है Theorem नंबर हमारी 6.2। इफ अ लाइन, एक लाइन जो है वो डिवाइड करती है एनी टू साइड, कोई भी दो साइड ऑफ ट्रायंगल, इन द कैसे डिवाइड किया उसने, सेम रेशो में डिवाइड किया। ऊपर वाली में बोल रहा था कि पैरेलल लाइन खिंचवा दे किसी तीसरी के तो रेशो बराबर हो जाएगा। अब उसने बता दिया कि सेम रेशो में डिवाइड कर रही है वो line, then the line is parallel to the third side. इसमें वो केवल इतना बता रहा है कि अगर कोई लाइन खिंचवाई हमने किसी साइड के अपोजिट, मतलब सॉरी देखो ये बता रहा है कि दो लाइन को कट करती हुई एक लाइन आई यहां पर और उनका अगर रेशो जो है, उनका रेशो कैसा आया, बराबर आता है, ठीक है। तो ये जो लाइन खींची गई है ना वो उसकी तीसरी साइड के क्या होगी, पैरेलल कही जाएगी। तो ये इसके ऊपर वाले के अपोजिट ही तो है। चलिए भाई नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए भाई नेक्स्ट है हमारे सामने Similarity of Triangles, ठीक है जी। देखो सबसे पहली जो Similarity of Triangles के अंदर Theorem हमको देखने को मिलती है वो है कुछ इस प्रकार। देखो जी, if in two triangles corresponding angles are equal, corresponding angles कैसे दे रखे हैं, इक्वल दे रखे हैं। देखिए दो ट्रायंगल यहां पर बना लेते हैं भाई, ए बी सी और पी क्यू आर, दो हमको ये ट्रायंगल दे रखे हैं। इसके अगर कोरिस्पोंडिंग एंगल जो है बराबर हैं, ठीक है, then their corresponding sides are in the same ratio, same ratio में होगी, ठीक है। एंड एंड हेंस तब ऐसा देखा जा सकता है the two triangles are similar, तब हम बोल सकते हैं जो दो ट्रायंगल्स होंगे वो सिमिलर होंगे बाय एंगल एंगल एंगल। ये ए ए ए जो तीन बार लिखा है ना वो है एंगल एंगल और एंगल, एंगल एंगल एंगल, या फिर एंगल एंगल सिमिलैरिटी भी आप इसको बोल सकते हो, ठीक है। चलो तो ये तो थी हमारी Theorem नंबर 6.3। अब उसके बाद में जो Theorem है वो ये है कुछ ऐसा, देखो if in two triangles side of sides of one triangle are proportional to the sides of other triangle, इन्हीं ट्रायंगल की बात ले लेते हैं, ठीक है। चलो इसको बना बनाने की जरूरत नहीं है वैसे, आगे बढ़ते हैं। देखो then their corresponding angles are equal, तब उनके क्या होंगे, कोरिस्पोंडिंग एंगल कैसे होंगे, इक्वल होंगे, and hence the two triangles are similar, तब हम उनको कैसा बोलेंगे, उनको हम बोल सकते हैं सिमिलर। इस बार उसने क्या बोला कि इनकी जो कोरिस्पोंडिंग साइड है ना, ए बी पी क्यू के, ए सी पी आर के और बी सी क्यू आर के, इनका रेशो जो है ना वो सेम आना चाहिए। जैसे कि वन बाई टू इसका आया तो इसका भी वन बाई टू, इसका भी वन बाई टू आना चाहिए, ठीक है। यहां पर स्टार्टिंग में तीनों एंगल बराबर दे रखे थे, कोरेस्पॉन्डिंग एंगल, तब उसने क्या बताया कि भाई एंगल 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 सिमिलैरिटी या फिर एंगल एंगल सिमिलैरिटी। इस केस में बता दिया कि भाई तीन, मतलब जो तीनों साइड है ना, कोरेस्पॉन्डिंग साइड्स कैसी हैं, उनका रेशियो सेम है। इसका मतलब कौन सी सिमिलैरिटी होगी, ट्रिपल एस सिमिलैरिटी, यानी कि side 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 similarity, correct है। चलिए भाई नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए भाई Similarity of Triangles में ये लास्ट हमारी जो सिमिलैरिटी की कंडीशन है, इसको देख लेते हैं एक बार, ठीक है। चलो, if one angle of a triangle is equal to one angle of another triangle. देखिए A B C P Q R, मान लेते हैं ये और ये एंगल जो है बराबर है, करेक्ट है। अब तक की स्टेटमेंट से तो इतना ही हमको पता चलता है। अब उसके बाद पढ़ते हैं आगे, of another triangle and the sides including these angles. देखिए भाई जो साइड है, इस ये जो एंगल है ना, जो आपस में कैसे हैं, बराबर है, इनकी जो इंक्लूडिंग साइड है, यानी कि जस्ट इसकी मिलती हुई साइड, यानी कि आप ये भी पता, मतलब इस चीज से ये अंदाजा लगा सकते हैं कि ये जो एंगल है कौन सी कौन सी साइड से टच हो रहा है, उसकी बात वो कर रहा है, ठीक है। चलो हाँ, these angles are proportional, जो उनकी साइड है ना, जिस साइड से वो टच हो रहा है, अगर वो जो है प्रोपोर्शन में दी गई है, मतलब कि उनका रेशो जो है ना वो कैसा है, सेम रेशो है। दो साइड का रेशो सेम दे दिया और एक जो है एंगल हमको बराबर दे दिया, then the two triangles are similar. Similar हो जाएंगे कैसे, साइड एंगल साइड सिमिलैरिटी के हिसाब से। भाई दो तो आ रही है साइड, इसमें भी और इसमें भी, इन दो साइड के बीच में फंस गया एंगल, तो साइड एंगल साइड सिमिलैरिटी से, करेक्ट है। चलिए भाई अब देखिए भाई नेक्स्ट हमारी जो Theorem आती है वो क्या कहती है, the ratio of the areas. दो ट्रायंगल अपने को दे रखे थे, दो ट्रायंगल अपने को दे रखे थे भाई, ए बी सी और पी क्यू आर। अब देखो क्या कहता है वो, ratio of the areas of two similar triangle, दोनों कैसे हैं, सिमिलर हैं, तो उनके एरिया का जो रेशो है ना, उनके एरिया का जो रेशो है वो कैसा रहेगा, is equal to the, equal किसके रहने वाला है, square of the ratio of their corresponding side, उनकी कोरिस्पॉन्डिंग साइड का रेशो का स्क्वायर के बराबर। या तो ये वाली साइड मान लीजिए, या तो इसके बराबर लिखवा दो, या इसके बराबर, या इसके बराबर, ठीक है जी। चलिए इसमें सीधा वैल्यूज दी जाएंगी, आपको पुट करनी है और आपका आंसर आ जाएगा, ज्यादा कुछ तूफानी इसमें है नहीं ऐसा, ठीक है जी। चलो नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए भाई नेक्स्ट आती है हमारी Theorem नंबर 6.7। देखिए सातवीं Theorem है ये, इसको भी एक बार देख लेते हैं। If a perpendicular is drawn, एक परपेंडिकुलर खींचा जाएगा कहां से, from the vertex of right angle of a right triangle. एक क्या दे रखा है, पी क्यू आर नाम का एक राइट एंगल्ड ट्रायंगल दे रखा है। उसने बताया एक परपेंडिकुलर खींचा गया कहां से, राइट एंगल ट्रायंगल के राइट एंगल के जो वर्टेक्स है वहां से। ठीक है जी, एक परपेंडिकुलर खींच दिया गया है टू द हाइपोटेन्यूज। हाइपोटेन्यूज ये वाला होता है, परपेंडिकुलर खींचा गया, इसका मतलब ये 90 का यहां पर बन जाएगा, बनेगा बिल्कुल। <clears throat> देखिए भाई, तो then triangles on both side, अब ये एक ट्रायंगल तो ये बना, एक ये बना, ठीक है, दो ट्रायंगल यहां बन चुके हैं। ऑफ द परपेंडिकुलर, ये परपेंडिकुलर जो खींचा है उसके दोनों साइड के ट्रायंगल आर सिमिलर, सिमिलर होंगे to the whole triangle and to each other, आपस में तो सिमिलर होंगे। इस पॉइंट को नाम डी दे देते हैं। यहां पर दो ट्रायंगल बन चुके हैं, ट्रायंगल क्यू डी पी और ट्रायंगल क्यू आर डी। ये दोनों आपस में तो सिमिलर होंगे ही, साथ ही साथ ये दोनों ही, ये भी और ये भी किसके सिमिलर हो जाएंगे, इस बड़े वाले ट्रायंगल के। ठीक है, ये चीज ही Theorem बताती है। फिर उसके बाद नेक्स्ट है, in a right triangle the square of hypotenuse is equal to the sum of the squares of other two sides. ठीक है जी, चलो वो यही बता रहा है कि हाइपोटेन्यूज का जो स्क्वायर है ना वो किसके बराबर होगा, जो बाकी जो बची हुई दो साइड्स हैं उनके सम के, परपेंडिकुलर और बेस। ठीक है जी, क्लियर है चीजें। चलो नेक्स्ट देखते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं भाई, देखिए जरा, इन अ ट्रायंगल, एक ट्रायंगल के अंदर if square of one side is equal to the, देखिए एक ट्रायंगल हमको दे रखा है, बिल्कुल ठीक बात है। If square of one side, एक साइड का स्क्वायर बराबर है, एक साइड का स्क्वायर बराबर है किसके, the sum of squares of other two sides. दो साइड जो और बची हुई है ना उनके स्क्वायर के सम के बराबर आता है। क्लियर है? चलो, then the angle opposite, angle जो अपोजिट होगा ना, the first side is a right angle. Correct है? चलो देखो, जैसे कि मान लेते हैं A B C, ये ट्रायंगल हमको दे रखा है, ठीक है। अभी तक हमको नहीं पता कि भाई 90 डिग्री का एंगल कहां बनेगा, ठीक है जी। चलो, तो वो यही बताता है कि अगर कभी ऐसी कंडीशन फंस जाए ना तो उसमें हमेशा एक चीज ये ध्यान रखना कि भाई एक साइड का स्क्वायर, मान लेते हैं इधर ये ए सी आएगी, एक साइड का स्क्वायर बराबर दिया जाए बाकी जो दो बची हुई साइड्स हैं उनके, बी सी और ए बी। अगर ये कंडीशन कहीं पर बन जाए तो जो फर्स्ट वाली साइड है, फर्स्ट वाली का मतलब वो इसकी बात कर रहा है जो स्टार्टिंग में आई है, इसके अपोजिट वाला जो एंगल होगा ना वो एक 90 डिग्री का एंगल होगा, यानी कि राइट एंगल बनेगा वो। ये चीज वो बता रहा है, ठीक है। चलो अब यहां पर नोट में एक पॉइंट और दिया, इसको भी देख लेते हैं। चलिए भाई, if in two right triangle, दो राइट ट्रायंगल अपने को दे रखे हैं, hypotenuse and one side of one triangle. Hype देखिए इसको थोड़ा बना लेके जरा, इसको बना ही लेते हैं, A B C P Q R. चलो जी, एक तो उसने बोला in a two right triangle, ठीक है भाई, राइट ट्रायंगल बन चुके हैं, हाइपोटेन्यूज, ये हाइपोटेन्यूज एंड वन साइड। अब देखिए दो साइड बचती हैं, इनमें से वो कोई सी भी साइड बोल रहा है, कोई सी भी साइड इसमें से हो सकती है वो, ठीक है। One side of triangle are proportional to the hypotenuse and one side of the other triangle, then the two triangle are similar. तब उस केस में भी दोनों ट्रायंगल कैसे हो जाएंगे, सिमिलर हो जाएंगे by R H S similarity. R से तो बना राइट एंगल, ठीक है, और एच से बना हाइपोटेन्यूज, और एस यहां पर डिनोट कर रहा है किसको, जो बाकी जो दो साइड्स रह गई है ना उनमें से या तो ये वाली भी हो सकती है या ये वाली भी, करेक्ट है, इनका प्रपोर्शन होना चाहिए, ठीक है जी। चलिए तो इस वीडियो में इतना ही, तो इसी के साथ मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए पढ़ते रहिए LearnoHub से, क्योंकि LearnoHub is free and the best.